Hello everyone, welcome back to my channel again. तो आपको ये नज़ारा देखकर पता ही चल गया होगा कि आज हम फिर से किसी मार्केट प्लेस जा रहे हैं। Yes guys, we are going to the Lajpat Nagar, the central market of Delhi. तो lajpat nagar अब की अगर मैं बात करती हूँ तो it was fully loaded with people, मतलब कि मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ थी क्योंकि फेस्टिवल सीज़न आ रहा है तो लोग जल्दी से जल्दी अपनी शॉपिंग कंप्लीट कर रहे हैं। तो चलिए हम भी स्टार्ट करते हैं हमारा आज का वीडियो। सो lajpat nagar पहुंचने का सबसे ईजीएस्ट वे जो है वो है lajpat nagar metro station, जो कि डायरेक्ट मेट्रो है। तो वहाँ पर आप लोग स्टेप डाउन कर सकते हैं और आप पहुँच जाएंगे lajpat nagar market के अंदर। सबसे पहले ये थोड़ी सी लेन मार्केट है, अभी मार्केट हमारा स्टार्ट नहीं हुआ। मार्केट जितना डिस्टेंस है उसी के अंदर आपको कुछ इस तरह की शॉप्स दिखेंगी। शॉप्स मतलब वो भी पटरी मार्केट ही है और उनकी रेंज और कलेक्शन भी बहुत ज़्यादा सही है। ये सिर्फ दो से चार शॉप्स होंगी बट ये बहुत ही अच्छी कलेक्शन है इनके पास। जैसे कि आप ये वाली कुर्ती दे सकते हैं, ये वाली कुर्ती जो है वो सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ की है। इसके अंदर इनके पास बहुत सारी कलेक्शन थी और इस शॉप के अंदर से आप जो भी कुर्ती उठाएंगे वो सिर्फ टू फिफ्टी रुपीज़ की थी। इनकी कलेक्शन बहुत ज़्यादा सही लग रही थी और इनका कपड़ा भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। मतलब फेस्टिवल सीज़न के अंदर आप लोग अलग-अलग इवेंट्स के लिए बहुत अलग-अलग कलर्स, डिज़ाइंस की कुर्ती ले सकते हैं। तो इस दुकान को आप ज़रूर से चेकआउट करें। उसके बाद आगे चल के आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर एक बैग की कलेक्शन है, जिनके पास सारे बैग्स जो थे वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ के थे। देन यहीं पर उसी के सामने एक चप्पलों का स्टॉल लगा रखा था एक भैया ने, जिनके पास हर चप्पल जो थी वो वन फिफ्टी रुपीज़ की थी। इनकी कलेक्शन भी बहुत ज़्यादा सही लग रही थी और इनके पास एकदम लेटेस्ट स्टाइल की बैलीज, कोल्हापुरी चप्पलें, फ्लैट चप्पल, सारी तरह की चप्पलें थी जो कि बहुत ही सुंदर सुंदर गोल्डन, कॉपर इस तरह के कलर्स के अंदर दिखाई दे रही थी। मार्केट के अंदर ये वाली चप्पल जो थी येलो विद टाइगर प्रिंट जो थी वो भी बहुत ही सुंदर थी और ये सिर्फ वन फिफ्टी रुपीज़ में। देखिए ये वाली चप्पल बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी पहनने के बाद। तो इस तरह की कलेक्शन को आप lajpat nagar के अंदर ज़रूर से चेकआउट करें। और कुछ शॉप, ये वाली जो शॉप है इनका रेंज जो था वो बहुत ज़्यादा कम था, बहुत ज़्यादा किफ़ायती रेंज लगी मुझे इनकी। नेक्स्ट आगे चलने के बाद मार्केट के अंदर विंटर कलेक्शन भी आ चुका था, तो उसी के साइड में देखिए इस तरह के विंटर स्वेटर्स थे। ये वाले जो स्वेटर थे वो इतने ज़्यादा अच्छे नहीं थे, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि मार्केट के अंदर से स्वेटर खरीदें। ये जूट के मुड्डे थे इसके पास और इनके पास यहाँ पर जो स्टोरेज बॉक्सेस होते हैं ना वो भी जूट के बने हुए थे। ये वाला जो एक स्टोरेज बॉक्स था वो टू फिफ्टी रुपीज़ का था, छोटा साइज़, और जो बड़ा साइज़ था वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ का था, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक दे रहा था।
उसके बाद इस तरह की कुछ श्रग्स की शॉप थी। श्रग्स इस शॉप के अंदर हंड्रेड रुपीज़ के श्रग्स थे और ये जो आप स्वेटर देख रहे हैं उसी के जस्ट सामने ये वाले स्वेटर टू हंड्रेड रुपीज़ का पर स्वेटर था। ये वो जो वेलवेटी कपड़ा आता है ना, वेलवेटी जो ऊन होती है, ये वो वाला स्वेटर है। बट ये बहुत ज़्यादा क्लासी लग रहे थे, मतलब डेनिम्स के साथ इसको आप पहनो तो ये बहुत ज़्यादा सुंदर लुक देंगे। टू हंड्रेड रुपीज़ में ये बहुत ज़्यादा अच्छी डील थी। सो ये बहुत सुंदर अच्छे ये वाला जो बैग है वो सिर्फ थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है।
लग रहे थे।
अब हम लोगों ने lajpat nagar की मेन मार्केट के अंदर एंटर कर लिया है। एंटर करते ही आपको एक चप्पल की शॉप मिलेगी। मुझे इनका कलेक्शन बहुत अच्छा लगा, मतलब इनके पास बहुत ही सुंदर चप्पलें थी, खासतौर से ये वाली चप्पल जो मैं ट्राई कर रही हूँ, मतलब ये मुझे डिफरेंट लगी और इनकी रेंज सिर्फ टू हंड्रेड रुपीज़ की थी। मार्केट के अंदर आपको इस तरह के कुछ तीन ट्रेस के सेट भी मिलेंगे, बैग्स मिलेंगे जो कि बहुत ही अफोर्डेबल रेंज के थे, आप आसानी से उनको बाय कर सकते हैं। देन अगेन इस वाली शॉप के अंदर बड़े वाले कुशन्स भी थे, जो मतलब कि जो बहुत बड़ा वाला साइज़ होता है ना कुशन्स का, वो भी था, जो कि ये भैया 400 के दो दे रहे थे। और इस तरह के जो कुशन थे वो हंड्रेड रुपीज़ का एक कुशन था। तो मगर इनकी क्वालिटी जो कुशन्स की थी वो बहुत ज़्यादा अच्छी थी, जो मार्केट के अंदर शॉप थी। और जो कलर थे वो भी बहुत ही ज़्यादा प्यारे कलर्स थे जो इनके पास मौजूद थे। ये बिल्कुल हिमल के नीचे वाली शॉप है जो आप चेकआउट ज़रूर से कर सकते हैं। और उसी के जस्ट साइड में आप लोग ये देखेंगे, यहाँ पे एक भैया ने एक स्टॉल लगा रखा है जिन्होंने कुर्ता प्लाजो सेट बेच रहे थे जो भैया, और जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे और इनके डिज़ाइन फैब्रिक दोनों ही बहुत ज़्यादा सही लग रहे थे। एंड इनकी जो रेंज थी वो सिर्फ सिक्स फिफ्टी रुपीज़ की थी। सिक्स फिफ्टी रुपीज़ के अंदर कुर्ता और प्लाजो दोनों का बहुत ही अच्छा फैब्रिक और बहुत ही सुंदर कलर पैटर्न आपको इस वाले स्टॉल पे देखने को मिल सकता है। ये बिल्कुल मिक्स एंड मैच से नीचे वाली है, बिल्कुल lajpat nagar की स्टार्टिंग में ही आपको ये वाली चौथी या पांचवी शॉप आपको ये वाली दिख जाएगी। इनका कलेक्शन मुझे बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा। उसी लेन में आगे चलने के बाद तो यहाँ पर एक मैट्स की शॉप है जिनकी कलेक्शन बहुत सही थी, मतलब इनके पास जो कलेक्शन थी मैट की वो फैब्रिक बहुत अच्छा लग रहा था। मतलब ये वाला जो मेरे हाथ में है ये हंड्रेड रुपीज़ का है और जो इससे पहले था वो वाला इनके पास फिफ्टी रुपीज़ का एक था, जो कि ठीक रेंज में था। मतलब मैं इसको ज़्यादा सस्ता नहीं कहूँगी, ये बहुत ही ठीक लग रहा था। उसके बाद मार्केट में उसी लेन के अंदर आगे चलने पे यहाँ पर ये सेवन नाइन्टी नाइन के बैग से जो मुझे कॉस्टली लगे, मतलब सेवेंटी सेवन नाइन्टी नाइन के अंदर कोई भी बैग आप लोगे, अच्छे बैग्स हैं, बट lajpat nagar के अंदर ये वाले बैग हम ले रहे हैं तो सेवन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के नहीं होने चाहिए थे। बट इनका कलेक्शन ऑल दो बहुत अच्छा था। अगर आप किसी ट्रेंडिंग फैशनेबल बैग के बारे में सोच रहे हैं तो आप इस बैग को ज़रूर से चेकआउट करें। नेक्स्ट मार्केट के अंदर इस तरह का डेकोर आइटम जो थे वो तो बहुत ही ज़्यादा मिल रहे थे because of the festive season coming.
उसी के बाद यहाँ पर देखिए बच्चों के कपड़ों की शॉप टू फिफ्टी रुपीज़ का स्टॉल लगा रखा था और इनके पास काफ़ी सारे बच्चों के छोटे छोटे ड्रेसेस थे, फ्रॉक्स थे, इस तरह के स्टॉल्स जिनके ऊपर बहुत ही सुंदर काम कर रखा था। हंड्रेड रुपीज़ का पर स्टॉल था और इनकी क्वालिटी जो थी वो भी बहुत ज़्यादा सही लग रही थी। नेक्स्ट उसी लेन में आगे चल के एक और चप्पलों की शॉप थी। इनके पास चप्पल जूते दोनों थे और इनमें कोई भी आप खरीदोगे, मतलब जो नीचे है वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ की चप्पलें थी। इस तरह के होम डेकोर प्लांट्स भी आपको काफ़ी वहाँ पे दिख जाएंगे। उसी लेन के अंदर आगे चल के आपको एक शॉप मिलेगी जिनके पास बहुत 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 सुंदर कलेक्शन थी बेडशीट्स की और जिसकी रेंज खाली फाइव हंड्रेड रुपीज़ की थी, मतलब डबल बेड की शीट्स थी वो। सीता fabrics की शॉप है ये और इनकी जो कलेक्शन है, क्योंकि फेस्टिवल सीज़न है तो इन्होंने ऑफ डाल रखा है, तो इनकी कलेक्शन आप ज़रूर से चेकआउट करें। और जो उससे थोड़ी सी नीचे क्वालिटी की थी वो थ्री हंड्रेड रुपीज़ की थी, वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रही थी। तो आप सीता कलेक्शन fabrics का ज़रूर से चेकआउट करें। नेक्स्ट उसी के आगे ये करवा चौथ का देखिए पूरा यहाँ पर इन्होंने प्लेट, छन्नी, लोटा सब सजा रखा है और ये पूरा का पूरा वन फिफ्टी रुपीज़ में मिल रहा था। और इन्हीं की शॉप के अंदर आपको चंकी ज्वेलरीज, ऑक्सीडाइज ज्वेलरीज का भी बहुत ही सही कलेक्शन मिल जाएगा। नेक्स्ट ये वाली शॉप बहुत ही ज़्यादा अच्छी थी, मतलब सिक्स फिफ्टी के अंदर शरारा के साथ कुर्ता एंड विद चुन्नी, बहुत सुंदर डिज़ाइंस के अंदर थी, बहुत सुंदर कलर्स के अंदर थी। तो आई पर्सनली रिकमेंड यू कि आप अगर फेस्टिवल सीज़न के लिए कोई भी ड्रेस देख रहे हैं तो आप इस शॉप को ज़रूर से चेकआउट करें। ये उसी लेन के अंदर शॉप है और इनका कलेक्शन जो था सूट्स के अंदर, प्लाजो सेट्स के अंदर, शरारास के अंदर बहुत ही ज़्यादा सुंदर था और बहुत ही अफोर्डेबल रेट के अंदर था, मतलब कि इससे सस्ता तो नहीं मिल सकता। दुपट्टा, प्लाजो, कुर्ता, इनके पास तीनों चीज़ें थी, वो भी बहुत ही सही क्वालिटी के अंदर। चंदेरी फैब्रिक इनके पास ज़्यादा था क्योंकि फेस्टिवल सीजन के अंदर चंदेरी फैब्रिक जो है वो बहुत ही पॉश लुक देता है। नेक्स्ट यहाँ पे बच्चों की शॉप थी, टू फिफ्टी रुपीज़ के बच्चों के क्रॉक्स मिल रहे थे, चप्पलें मिल रही थी, देखिए जूतियाँ जो थी वो भी मिल रही थी। टू फिफ्टी रुपीज़ के अंदर बहुत ही सुंदर कलेक्शन इन्होंने लगाया हुआ था अपनी शॉप के अंदर। उसी के साइड में यहाँ पे टू हंड्रेड रुपीज़ की कुछ टी शर्ट्स थे जो आपको हर मार्केट में सरोजनी, जनपथ में आसानी से मिल जाएंगे और उसी शॉप के अंदर hair accessories का बहुत ही सुंदर कलेक्शन भी दिख जाएगा। मार्केट के अंदर बहुत ज़्यादा भीड़ थी, जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं। उसी के अपोजिट साइड ये भैया ने एक छोटा सा स्टॉल लगा रखा था, मतलब इनका कलेक्शन भी बहुत ज़्यादा सुंदर था और सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ के अंदर इनके आप बहुत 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 सुंदर कलेक्शन, तो आप इस शॉप को भी ज़रूर से चेकआउट करें। जैसे कि हम लोग ब्रांडेड टॉप्स देखते हैं, लेते हैं, उसी तरह के टॉप्स जो थे इनके पास हंड्रेड रुपीज़ के थे और वो बहुत ही ज़्यादा अच्छे थे, अच्छी क्वालिटी के अंदर थे, मगर बहुत सुंदर लग रहे थे। बट ये भैया डिलीवरी नहीं करते हैं तो आपको मार्केट में जाकर ही इस शॉप को देखना पड़ेगा। तो आप लोग देख सकते हैं इनका कलेक्शन कितना ज़्यादा ब्यूटीफुल और क्लासी लग रहा है। देखिए बहुत ही सुंदर था इनका कलेक्शन। जो मैंने आपको सबसे पहले कुर्ता दिखाया था वो तो बहुत सुंदर लग रहा था, मतलब एक इनर के साथ वो कुर्ता पहन के नीचे लेगिंग, इट इज़ सॉर्टेड, मतलब बहुत ही सुंदर लुक देगा। उस लेन के लास्ट में जाके राइट टर्न जब आप करेंगे तो इस तरह की सबसे पहले एक चंकी ज्वेलरी, ऑक्सीडाइज ज्वेलरी की शॉप होगी, जो कि पूरी शॉप में से आप कुछ भी खरीदते हैं तो वो सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ का होता है। आप देख सकते हैं ये वाला जो सेट है, जो चोकर सेट है, ये सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में है। ये वाला भी हंड्रेड रुपीज़ में है। इस शॉप पे आप जो कुछ भी लेंगे सब कुछ सिर्फ आपको हंड्रेड रुपीज़ के अंदर अंदर मिल जाएगा, जो कि बहुत ही सही था और क्वालिटी वाइज भी ये बहुत अच्छा लग रहा था। उसी के जस्ट साइड में एक टॉप की शॉप थी, मतलब this was my favourite. Janpath Sarojini सब में से सबसे फेवरेट शॉप मेरी ये है। मतलब इनके पास बहुत ही सही कलेक्शन था टॉप्स का। आप लोग देख सकते हैं वर्टिकल स्ट्राइप्स के अंदर, टाइगर प्रिंट के अंदर बहुत ही सुंदर कलेक्शन था इन भैया के पास। और इन्होंने अपने बेस्ट पीसेस जो थे वो भी दिखाए थे, जो कि बहुत ही सुंदर थे और क्वालिटी वाइज, लुक वाइज वो बहुत ज़्यादा एलिगेंट और डिसेंट लुक दे, दे रहे थे। आप लोग देख सकते हैं वाइट वाला पीस जो था वो बहुत सुंदर लग रहा था और इन सब के प्राइस जो थे वो खाली टू हंड्रेड रुपीज़ के थे। मतलब टू हंड्रेड रुपीज़ के अंदर एकदम शॉप वाला फैब्रिक, शॉप वाले टॉप स्टाइल जो है वो मिल सकते हैं आपको लाजपत के अंदर। तो आप ज़रूर से इस वाली शॉप को भी ज़रूर ज़रूर से चेकआउट करें। इनका कलेक्शन जो था वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल था। खाली टू हंड्रेड रुपीज़ के अंदर इन्होंने बहुत ही सुंदर कलेक्शन इकट्ठा कर रखा था अपने स्टॉल के अंदर। उसी के आगे जाने के बाद यहाँ पर एक गली सी में एक शॉप इन भैया ने लगा रखी थी। इनके पास जो कुर्तीज़ का कलेक्शन था वो बहुत सुंदर लग रहा था। थ्री फिफ्टी रुपीज़ की कुर्ती थी जो थोड़ी सी महंगी थी, मतलब थ्री हंड्रेड तक होती तो चल जाता, बट थ्री फिफ्टी की थी तो भी कोई बुराई नहीं थी, क्योंकि इनका कलेक्शन जो था वो बहुत ज़्यादा अच्छा था। देख सकते हैं आप लोग प्रिंट्स, अगर किसी के ऊपर गोल्डन प्रिंट हुआ हुआ है तो वो कहीं से भी मिसप्रिंटेड नहीं था, या फिर कहीं पर अगर किसी पे काम हो रखा है तो वो बहुत ही सुंदर तरीके से काम कर रखा था। शरारा सेट जो थे वो इनकी शॉप पे एट, एट हंड्रेड रुपीज़ के थे और वहीं अगर आप प्लाजो का लेते हैं तो वो सेवन फिफ्टी रुपीज़ के अंदर अंदर था, बट वो बहुत ज़्यादा अच्छा था और एकदम लेटेस्ट और ट्रेंडी डिज़ाइंस के अंदर था। लाजपत के अंदर आपको बहुत ही लेटेस्ट डिज़ाइन दिखेंगे, मतलब वहाँ का जो कलेक्शन होता है ना वो रिन्यू होता रहता है। तो जो उनका कलेक्शन रिन्यू होता है तो वो बहुत ही सुंदर और एकदम लेटेस्ट ट्रेंडी कलेक्शन हमारे लिए लेकर आते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा अफोर्डेबल रेट के अंदर होता है। आप लोग देख सकते हैं प्लाजो सेट्स जो हैं वो कितने ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहे हैं शॉप के अंदर। फेस्टिवल सीज़न के लिए इस तरह के सेट्स जो हैं वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगते हैं।
ये वाला फाइव हंड्रेड रुपीज़ का था। उन्हीं भैया ने बैग्स का स्टॉल लगा रखा था। इनके बैग्स की क्वालिटी बहुत अच्छी थी। ये वाले बैग्स सिर्फ फोर हंड्रेड रुपीज़ के थे और ये लेदर वाला स्टफ़ था, मतलब लेदर तो नहीं था बट लेदर वाला स्टफ़ था जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लुक दे रहा था। आप लोग देख सकते हैं कि ये दिखने में भी बहुत ज़्यादा क्लासी लग रहे हैं, मतलब फॉर कॉलेज गोइंग गर्ल्स ये बहुत ज़्यादा सुंदर है। इनफैक्ट ट्रेवल के लिए भी बहुत ज़्यादा सुंदर लुक देते हैं। नेक्स्ट ये पजामों की शॉप थी जो कि हंड्रेड रुपीज़ का पजामा था। आप कोई भी पजामा ले सकते हैं। टू हंड्रेड रुपीज़ में इस तरह की कुछ शॉर्ट ड्रेसेस भी वहाँ पर आपको मिल रही थी with a very decent and classy print, तो वो भी आप ज़रूर से चेकआउट करें। ये राइट वाली लेन है जो कि यहाँ पे ब्यूटी एम्परल्स वाली लेन। नेक्स्ट ये कुर्तीज़ की शॉप थी। कुर्तीज़ की रेंज थ्री हंड्रेड रुपीज़ थी। एंड क्योंकि विंटर कलेक्शन आ गया था तो विंटर कलेक्शन भी बहुत ठीक था। अभी इतना ज़्यादा विंटर कलेक्शन वहाँ पर नहीं आया है। विंटर कलेक्शन अगर आपको देखना है तो आप लोग अक्टूबर एंड में वहाँ पर जाएं। अभी आया हुआ था बट नॉट दैट मच, मतलब जितना दिखता है मुझे हर बार उतना नहीं आया हुआ था। ये वाली जो शॉप थी इनके पास एटी रुपीज़ के टॉप्स थे जो कि आप घर में पहन सकते हैं, क्योंकि अब लॉकडाउन का टाइम है तो घर में ही पहन सकते हैं। तो एटी रुपीज़ के टॉप्स थे जो कि आप घर में आराम से पहन सकते हैं। जो शॉर्ट्स थे, देखिए ये वाले शॉर्ट्स जो हैं वो भी एटी रुपीज़ के थे और डेनिम की क्वालिटी जो थी वो बहुत ही ज़्यादा ठीक थी। तो लाजपत के अंदर आपको होम डेकोर या फिर आ, कुर्तीज़, प्लाजो, बैग्स, पर्स, हर चीज़ का पूरी की पूरी कलेक्शन मिलेगी। ये वाले भैया की जो शॉप है, this is the highlight of today's video. मतलब इनकी शॉप की जो कलेक्शन थी कुर्ती प्लाजो की, ऐसी कलेक्शन नहीं है। और इनका जो रेंज है वो खाली फाइव हंड्रेड रुपीज़ का था। मतलब फाइव हंड्रेड रुपीज़ में इनका कलेक्शन और इनके डिज़ाइंस जो थे वो ऑल ओवर मार्केट में आपको कहीं नहीं मिलेंगे। ये स्वीट कॉर्नर के जस्ट सामने वाली शॉप है और ये लोग, it's a good news for you girls कि ये जो भैया हैं वो डिलीवरी भी करते हैं and I got number for you. तो आपको जो नंबर है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर से मिल जाएगा, तो ज़रूर से चेकआउट करो और जल्दी जल्दी ऑर्डर करो फॉर दिस फेस्टिव सीजन। देखिए मैंने इनका कलेक्शन थोड़ा सा शूट करा है आप लोगों के लिए, आप लोग देख सकते हैं कि इनका कलेक्शन बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग था विथ सो अफोर्डेबल रेट। मतलब रेट्स जो थे वो तो बहुत ही ज़्यादा ठीक थे। देख सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ में कुर्ता भी मिल रहा है आपको और प्लाजो भी मिल रहा है, तो वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल कलेक्शन था। देख सकते हैं आप। ये ग्रे कुर्ता जो था इसके ऊपर काम हो रहा था, थ्रेड से काम हो रहा था, जो कि बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा था।
और बहुत ही क्लासी लुक दे रहा था। देखो ये वाला जो कुर्ता सेट था ये वाला फाइव हंड्रेड रुपीज़ का था। मतलब can you believe it, five hundred में इतना सुंदर। हम लोग ऑनलाइन देखते हैं तो ऑनलाइन भी ये वाले कुर्ते प्लाजो के साथ थाउजेंड से कम हमें कहीं नहीं मिलते और इनकी शॉप पे जो कलेक्शन, फैब्रिक सब कुछ बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रहा था। उसी के जस्ट साइड में आपको इस तरह का एक स्टॉल दिखेगा जिनके पास नाइट सूट की बहुत ही अच्छी कलेक्शन थी। आप लोग देख सकते हैं इनकी कलेक्शन जो है नाइट सूट की, मतलब नॉट ओनली कॉलर वाले नाइट सूट या फिर गोल गले वाले नाइट सूट, इनके पास मिड्डी वाले नाइट सूट्स भी थे, लॉन्ग नाइट सूट्स भी थे, शॉर्ट्स के साथ नाइट सूट भी थे, पजामे के साथ नाइट सूट भी थे एंड वो भी बहुत ही सुंदर सुंदर कलर्स में और प्रिंट्स के अंदर। In fact the fabric was also very good. तो ये जो कॉलर वाले थे ये मैंने इन भैया से पूछा तो ये फाइव हंड्रेड रुपीज़ के थे, जिनके, जिसके अंदर इनके पास बहुत सुंदर सुंदर पैटर्न्स थे, कलर्स थे और बहुत ही अच्छे लग रहे थे। फैब्रिक वाइज भी मुझे काफ़ी अच्छे लगे। तो मैंने इसके अंदर से ये ग्रीन वाला जो नाइट सूट है वो परचेज़ करा था। तो फाइव हंड्रेड रुपीज़ में ये भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था, क्वालिटी वाइज, रेट वाइज बहुत सही था। तो आप ये वाली शॉप भी जो स्टॉल है वो भी ज़रूर से चेकआउट करें। उसी के जस्ट साइड में वहाँ पर आपको एक इयररिंग्स की शॉप मिलेगी, देख सकते हैं आप लोग। इनके पास गोल्डन इयररिंग्स जो थे वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे, मतलब एकदम लेटेस्ट कलेक्शन था गोल्डन इयररिंग्स का। नॉट ओनली इयररिंग्स, इनके पास जो बैंगल्स वगैरह के कलेक्शन थे ना वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर थे। मतलब वो जो एक वेलवेटी बैंगल्स आजकल बहुत ज़्यादा चल रही हैं, थोड़ी गर्ली गर्ली लुक देती हैं, वो इनके पास बहुत ही सुंदर थे और बहुत अच्छा लुक दे रहे थे। उसी लेन में आप आगे चलेंगे तो इस तरह के बहुत सारे आपको चोकर सेट की शॉप्स मिलेंगी, गोल्डन ज्वेलरी की शॉप मिलेगी, जिनकी रेंज जो है वो बहुत ज़्यादा ठीक है, डिफ़र करती है from different item to different item. आगे चलेंगे तो यहाँ पर आपको एक स्वेटर की शॉप मिलेगी। ये वाली शॉप जो थी वो मुझे काफ़ी ठीक लगी, मतलब इनका स्वेटर्स का कलेक्शन अच्छा लग रहा था, कहीं से कोई प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रहा था स्वेटर्स के अंदर। तो आप चाहें तो यहाँ से स्वेटर देख सकते हैं। जो स्वेटर्स थे उनका प्राइस जो था वो खाली हंड्रेड रुपीज़ का था। तो हंड्रेड रुपीज़ में इस तरह का स्वेटर घर में पहनने के लिए, ऑफिस पहनने के लिए इट्स अ गुड डील। और इनके पास काफ़ी सारे कलर्स थे, प्लेन, स्ट्राइप्स में, बटन्स वाले, तो हर तरीके के स्वेटर की इनके पास बहुत ही अच्छी कलेक्शन थी। तो उसी के नेक्स्ट ये टू हंड्रेड रुपीज़ की जीन्स थी, वो मुझे फैब्रिक मैंने टच नहीं करा तो I am not sure वो कैसा होगा। इस तरह के कुछ इनर गारमेंट्स भी आपको बहुत ही रीजनेबल रेंज में और बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल के अंदर आपको दिख जाएंगे, तो आप ये भी ज़रूर से चेकआउट करें। मार्केट के अंदर आपको घर में रखने की क्रॉकरीज जो होती हैं वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर और क्लासी लुक में दिखेंगी। इस तरह की ये जो टी शर्ट्स हैं ये बहुत अलग-अलग कलर्स में आपको टू हंड्रेड रुपीज़ की पर टी शर्ट मिल जाएगी, जो कि फैब्रिक वाइज अच्छी लग रही थी। इनफैक्ट इनका जो लुक था वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था। डिफरेंट डिफरेंट कलर रेंज की थी। ये टेन रुपीज़ की इयरिंग्स थे जो कि बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, आप कभी भी छोटे मोटे फंक्शन में पहन सकते हैं। Lajpat Nagar में आपको इस तरह की fabrics की बहुत सी शॉपिंग शॉप्स दिखेंगी, जैसे कि एक वाइट फैब्रिक की शॉप है। इनके पास fabrics बहुत अलग अलग तरीके के थे, बहुत सुंदर सुंदर डिज़ाइन के थे, बट जो रेंज थी वो डिफरेंट थी item to item. Lajpat Nagar के अंदर सूट्स का बहुत ही सुंदर कलेक्शन आया हुआ है और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, but I will show you that in the next video. So stay tuned and keep waiting for my next video. Till then take care and please like, share and subscribe my channel. You can also follow me on my Instagram handle, that is that trending miss. And till then take care, bye bye.